अ, महेंद्र जी बहुत बहुत स्वागत है लहरें पर आपका। सबसे पहले बताइए कैसे हैं आप?
जी, मैं बहुत अच्छा हूँ और मैं माई बहन भैया भौजी चाचा चाची और ये तमाम श्रोता समाज के हम महेंद्र यादव गोड़ लागतानी और लहरें देखने वाले सभी दर्शकों का हमारा प्यार भरा नमस्कार और स्वागत करते हैं लहरें को इतना प्यार और आशीर्वाद देने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया।
महेंद्र जी आपका एक गाना रिलीज़ हुआ है जो काफ़ी पसंद किया जा रहा है। सबसे पहले गाने के बारे में कुछ बताइए।
आ, ये गाना 2016 में फेमस शो द कपिल शर्मा शो पे प्रमोट भी किया गया था। एक फ़िल्म के लिए इस गाने को रिकॉर्ड किया गया था। फिल्म का नाम था दुल्हन चाही पाकिस्तान से, जिसकी स्टार कास्ट चिंटू पांडे जी थे और जिसके डायरेक्टर और प्रोड्यूसर थे राजकुमार पांडे जी। और ये फिल्म बहुत अच्छी खूबसूरत बनी थी। मैंने शो पे प्रमोट भी किया था और काफ़ी इसका क्लिप फेमस भी था और काफ़ी लोगों ने देखा था इस शो की क्लिप। मैंने जैकलिन और वरुण धवन, कपिल सर के साथ और जॉन अब्राहम के साथ प्रमोट किया था, लेकिन वो किसी कारण फिल्म में ना आ सका। और आज ये छः साल के बाद इस इसको एक ऐसी भोजपुरी की अदाकारा जिन्होंने अपने बर्फ़ के पानी से भोजपुरी इंडस्ट्री को गर्म किया है, कोमल सिंह, कोमल सिंह के साथ इस गाने को फिल्माया गया और हमने बनारस में शूट किया और बहुत बेहतरीन शूट हुआ है। और मुझे लगता है कि हमारे दर्शकों को, हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री को पसंद आने वाला है। ये एक रैप सॉन्ग है और बहुत ही प्यारा लिखा गया है, जिसकी म्यूज़िक और लिरिक्स रतन रवानी जी ने किया है और बहुत ही खूबसूरती से ये फिल्माया भी गया है, जिसके डायरेक्टर अनुज यादव जी और बनारस की काफ़ी टीम ने इस पे काम किया। और फाइनली गाना रिलीज हो चुका है Mahendra Yadav official YouTube channel पे। तो मुझे लगता है आप सबको देखना चाहिए और एंटरटेन होना चाहिए।
जी महेंद्र जी, जैसे कि आपने कहा कि कपिल शर्मा शो में इस गाने को आपने गाया भी था, जैकलिन ने डांस भी किया था, हमने देखा था वो गाना।
जी। जी।
तब कुछ और शब्द थे, अब कुछ शायद चेंजेस चेंज हुआ है।
जी हाँ जी, ये गाना जब रिकॉर्ड किया गया था तो मुन्नी जी डार्लिंग के नाम से इस गाने को चैनल पे चढ़ाया गया था, बट फिर किसी कारण फिल्म में ना आ सका। राजकुमार जी ने बहुत अच्छा काम किया है मेरे साथ, जिसको मैं अपने मरते दम तक नहीं भूल सकता हूँ। और चिंटू पांडे जी फिल्म थे, उनको भी ये बात पता है, चिंटू जी के हमारे भोजपुरी के राजा कहे जाते हैं। और उस टाइम पे ये मुन्नी जी के नाम से गाना फेमस हुआ था और क्लिप भी काफ़ी फेमस थी। लेकिन अभी इस वक्त ये का हो डार्लिंग का हाल बा इस नाम से यूट्यूब चैनल पे है और Mahendra Yadav official YouTube channel पे आपको बहुत सारे गाने मिल जाएंगे जो भोजपुरी के लिए एक धमाका है, ब्लास्ट है। तो प्लीज़ आप लोग चैनल को प्यार दीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और आशीर्वाद दीजिए, क्योंकि एक नए कलाकार के लिए आप सबका प्यार और आशीर्वाद ही मिलता है, तब उसका हौसला बढ़ता है। तो जितने भी नए भोजपुरी के कलाकार हैं उनको सबको मैं यही कहूँगा कि हिम्मत मत हारना, क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री हो या फिर बॉलीवुड हो, हर जगह पे कोई ना कोई मगरमच्छ है जो खाने वाला है और नए आर्टिस्टों को खा जाता है। लेकिन मुझे लगता है कि जो मेहनत करते हैं, जो सच्चे कलाकार हैं, उनको प्लेटफॉर्म मिल ही जाता है। और जो हमारी मीडिया है और जो हमारे प्रेस वाले दोस्त हैं, उन सब के सपोर्ट से हमारे गाने और हमारी फ़िल्में मार्केट तक पहुंचती हैं और आशीर्वाद भी मिलता है।
महेंद्र, आपका जो गाना है उसकी प्रोड्यूसर के बारे में जानना चाहूँगी।
जी, इसके साहिल नवाब जी मेरे बड़े भाई ये इस गाने को प्रोड्यूस कर रहे हैं और मुझे बहुत खुशी है कि वो मुझ पर भरोसा करके इतना फाइनेंस कर रहे हैं। मैं उनका शुक्रगुज़ार हूँ और साहिल भाई लव यू यार। मैं चाहूँगा कि आप हमारे साथ और हमारी दोस्ती हमेशा ही कायम रहे, भाईचारा ये, और आप ऐसे ही हमारे दिलों पे और दुनिया के दिलों पर राज करते रहें और बहुत सारी दुआएं कमाते रहें। थैंक यू मेरे भाई।
महेंद्र जी, इस गाने की दो लाइन में आपसे जानना सुनना चाहूँगी।
जी, मैं दो लाइन नहीं, मैं चार लाइन सुनाऊंगा। ऐसी तूने चीज़ दिखाई, सबकी नज़र में तू ही छाई, बच्चे का स्कर्ट पहन के बियर बार में तू क्यों आई, तुझको नज़र लग जाएगी, जादू टोना में पड़ जाएगी, ढोंगी बाबा के कुटिया में सारी उम्र तेरी कट जाएगी। जो सारे लड़के ताड़ते हैं, पीछे चक्कर काटते हैं, बच्चे तो क्या तुझको बुढ़े भी लाइन मारते हैं, सबकी तू तो फेवरेट है, बिना फैट की ऑमलेट है, उनका क्या होगा रे छोरी, दे दिया तूने सबको गोली। आज छमिया एक बात बताऊं, देसी महुआ के दो पैग बनाऊं, एक मैं पीऊं एक तुझे पिलाऊं, बड़ा वाला गमछा निकाल के नागिन वाला डांस दिखाऊं, नागिन वाला, नागिन वाला, नागिन वाला डांस दिखाऊं। जी।